ये जो बेसिकली एक मुराद एक मिनट में आ रही है, ये टाइम्ड है 22 22 नंबर एट से मुंसलिक है। नंबर एट मैं सबसे पहले बता दूं, नंबर एट ये मैंने गूगल से रिसर्च किया, ये क्रिश्चियनिटी में number eight significant in scriptures as the numbers which precede it. God has designated it to be the number of regeneration or resurrection. It also denotes a new beginning. ये बेसिकली रिजरेक्शन के लिए जो उनका इल्म था शिफा का, कि मुर्दे ज़िंदा कर लेते थे, दोबारा वापस आएंगे और हम दोबारा उस जहाँ में जाएंगे फिर ज़िंदा होंगे। ये नंबर एट उसको यानी कि क्रिश्चियनिटी में वो करता है, ठीक है ना। Now in the Jewish faith eight the supernatural realm which feeds nature, यानी कि नेचर को जो फीड करती है, कुदरत को जो फीड करती है, ये बड़ा एक अजीब टॉपिक है, कभी इस पर मौका लगा तो बात करेंगे। Feeds nature and the striving of man for a connection with the supernatural, यानी कि जो लोग इधर से उधर, उधर से इधर गैब की तरफ जाते हैं और वापस आते हैं, या ये कि गैब में मौजूद हैं उससे आगे राब्ते की कोशिश कर रहे हैं, नंबर एट जो है वो उसमें काम करती है। तो नंबर आठ इन जूइश रिलीजन भी आपको बता दिया है। अब ये कि आपको मिलेगा। Now we come in the Hindu religion. The number eight आस्था कहते हैं इसको, hold significant association with Bhagwan Shri Krishna Lord as well. ये सोचने वाली बात है। He was born as the eighth child referred to as Ashtama Santana. Sorry अगर वर्ड्स में फ़र्क आ जाए क्योंकि हिंदू मेरी ज़बान नहीं है। To Devaki Devi and Vasudeva. He is also recognized as the eighth incarnation of the avatara of Narayan among the ten principal avatars. ये नंबर एट के बारे में in Hindu religion. Now we come to Islam. Islam जो हमारा रिलीजन है। The number eight in Islam symbolizes the eight angels that carry the throne of Allah in Jannat, heaven. Wikipedia. ये we go. Number आठ का बड़ा अजीब निज़ाम है। अगर आप नोटिस करें मेरे घर ट्वेंटी एट नंबर मेरे सारे एंडिंग ट्वेंटी एट होते हैं या एट होता है एंड में। तारी मेडिटेशन one one two two one one eight, twenty two twenty two जो अपकमिंग है एट, यानी कि एवरीथिंग is coinciding with eight. और दूसरी चीज़ ये कि अब मैं आपको दुनियावी अदद के हवाले से बता देता हूँ। जिन वर्ड आठ, दौलत आठ, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो आठ के ऊपर बेस्ड करती हैं और आठ की कुव्वत का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। मैं अदद के हवाले से बात कर रहा हूँ, नाम का नहीं है इसके अंदर, ये अदद के हवाले से है, ठीक है ना। अब इसके अंदर जो है इसको वही बात है कि अगर इसको सिंबलाइज़ किया जाए तो काटा जाए तो क्योंकि इन्फिनिटी का नंबर है, काट दो तो तीन बच जाता है, तीन जो है वो allah के अदद है छियासठ, यानी कि there are lot of things coming with it, but I just wanted to give you a brief what do different religions say about number eight. So ये आपको मैंने।